Welcome back to stock market Hill. JP associate के क्वार्टर टू के रिजल्ट आ गए, तो चलिए देख लेते हैं रिजल्ट कैसे हैं, यहाँ पे टारगेट क्या होना चाहिए वो भी हम जानेंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखने वाले कंपनी का यहाँ पे स्टैंड लोन बेसिस पे परफॉर्मेंस, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, और जो डेटा प्रेजेंट किया गया वो लाख में किया गया है। तो अगर आप यहाँ पे इनकम देखेंगे तो ग्यारह सौ सैंतीस करोड़ की इनकम इस क्वार्टर में आई है, पिछले क्वार्टर में एक हज़ार छियालीस करोड़ की इनकम थी, एक साल पहले देखेंगे तो ग्यारह सौ अड़तीस करोड़ की इनकम थी। तो क्वार्टर क्वार्टर इनकम ज़्यादा है, लेकिन साल दर साल देखेंगे तो थोड़ी सी यहाँ पे इनकम कम देखने को मिलेगी। एक्सपेंस अब देख लेते हैं। तो अगर आप यहाँ पे एक्सपेंस देखेंगे तो चौदह सौ सैंतालीस करोड़ का एक्सपेंस कंपनी ने इस क्वार्टर में खर्च किया, पिछले क्वार्टर में चौदह सौ सात करोड़ का किया था, एक साल पहले तेरह सौ अस्सी करोड़ का एक्सपेंस खर्च किया था। तो एक्सपेंस कंपनी ने ज़्यादा खर्च कर दिया है पिछले क्वार्टर के मुकाबले एज वेल एज पिछले साल के मुकाबले। तो क्वार्टर क्वार्टर भी एक्सपेंस ज़्यादा खर्च किया है, साल दर साल भी एक्सपेंस कंपनी ने ज़्यादा खर्च कर, कर दिया है। अब देख रहे थे प्रॉफिट बिफोर टैक्स, तो यहाँ पे जो प्रॉफिट था पहले एक टाइम पे प्रॉफिट था कंपनी को, बट अभी लॉस देखने को मिल रहा है। ऑलमोस्ट तीन सौ दस करोड़ का कंपनी को इस क्वार्टर में लॉस हुआ है। पिछले क्वार्टर में तीन सौ साठ करोड़ का लॉस था, एक साल पहले दो सौ इकतालीस करोड़ का लॉस था। तो जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है वो हमें लॉस में देखने को मिल रहा है, और जो लॉस है वो पिछले क्वार्टर की तुलना में कम है, लेकिन पिछले साल की तुलना में ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो चलिए देख लेते हैं फाइनल प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना आ रहा है। तो फाइनल अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे तीन सौ बारह करोड़ का लॉस है, पिछले क्वार्टर में तीन सौ बासठ करोड़ का लॉस था, एक साल पहले दो सौ तिरालीस करोड़ का लॉस था। तो जो लॉस है वो यहाँ पे कम हुआ है क्वार्टर क्वार्टर, लेकिन साल दर साल आपको यहाँ पे लॉस ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो अभी तक हमने कंपनी का स्टैंड लोन बेसिस पे देख लिया रिजल्ट कैसा है। अब हम देखने वाले कंसोलिडेटेड बेस पे कंपनी का कैसा यहाँ पे रिजल्ट है। तो अगर आप यहाँ पे इनकम देखेंगे तो इनकम यहाँ पे दो हज़ार सात करोड़ की देखने को मिली, पिछले क्वार्टर में अठारह सौ इक्यासी करोड़ की थी, एक साल पहले अठारह सौ दो करोड़ की इनकम थी। तो इनकम यहाँ पे बढ़ी है क्वार्टर क्वार्टर भी, साल दर साल भी। एक्सपेंस देखेंगे तो दो हज़ार तीन सौ चौहत्तर करोड़ का एक्सपेंस कंपनी ने खर्च किया है। पिछले क्वार्टर में देखेंगे तो दो हज़ार दो सौ चौरानवे करोड़ का खर्च किया था, एक साल पहले दो हज़ार एक सौ ग्यारह करोड़ का एक्सपेंस खर्च किया था। तो एक्सपेंस भी कंपनी ने यहाँ पे ज़्यादा खर्च कर दिया है क्वार्टर क्वार्टर की तुलना में भी, ईयर ऑन ईयर की भी तुलना में। अब हम देखने वाले हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना आ रहा है, तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स यहाँ पे माइनस में आ रहा है, माइनस थ्री फोर एट, यानी तीन सौ अड़तालीस करोड़ का लॉस हुआ है। पिछले क्वार्टर में तीन सौ पचपन करोड़ का लॉस था, एक साल पहले तीन सौ आठ करोड़ का लॉस था। तो जो लॉस है क्वार्टर क्वार्टर कम है, लेकिन साल दर साल ज़्यादा है। और यहाँ पे अगर आप आफ्टर टैक्स प्रॉफिट या लॉस देखेंगे तो वो भी आपको देखने को मिल रहा है कि तीन सौ चालीस करोड़ का लॉस है। पिछले क्वार्टर में तीन सौ इक्यासी करोड़ का लॉस था, एक साल पहले तीन सौ दस करोड़ का लॉस था। तो कह सकते हैं जो लॉस है वो क्वार्टर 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 तो कम है, लेकिन साल दर साल ज़्यादा है। तो आपने क्या निष्कर्ष निकाला यहाँ से देख करके कि चाहे स्टैंड लोन देखिए आप, चाहे कंसोलिडेटेड देखिए, दोनों में यहाँ पे रिजल्ट जो है वो क्वार्टर क्वार्टर की तुलना में अच्छे हैं, लेकिन साल दर साल की तुलना में वीक हैं। बाकी अच्छे, बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं कह सकते, क्योंकि कंपनी का जो रिजल्ट है वो प्लस में नहीं है, माइनस में है, यानी कि लॉस कंपनी को इस क्वार्टर में भी हुआ है। तो कुछ यहाँ पे कंपनी ने नया नहीं किया, लेकिन हाँ ये कह सकते हैं कि जो लॉस है वो पिछले क्वार्टर की तुलना में कम किया, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि कंपनी जो है अगर लॉस कम करती रहती कम करती रहती है और अपना इनकम बढ़ाती जाती है, इनकम अगर बढ़ाती जा रही है, लॉस कम करती जा रही है, तो समझिए कि कंपनी ग्रो कर रही है, अपने आप को इम्प्रूव कर रही है। तो ऐसे अगर धीरे धीरे करके कंपनी प्रॉफिट में आती है तो वहाँ पे स्टॉक जो है काफ़ी अच्छा मूव कर सकता है।
तो देखिए रिजल्ट जो है क्वार्टर क्वार्टर अच्छे हैं। अब देखिए यहाँ पे जो स्टॉक है नौ रुपये पैंतीस पैसे के आसपास क्लोज हुआ है, नौ रुपये पच्चीस पैसे एक डिमांड एरिया, यहाँ पे बायर्स आने चाहिए और यहाँ से स्टॉक को ऊपर जाना चाहिए। तो अकॉर्डिंग टू माय एनालिसिस यहाँ पे बायर्स आएंगे और इस लेवल पे बाय करके आपको ये स्टॉक ग्यारह पॉइंट बीस के आसपास देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये स्टॉक जो है वो मोमेंटम वाला स्टॉक है और लगातार यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे भी बायर्स ने कहीं ना कहीं बाय किया, यहाँ पे भी बाय किया, यहाँ पे कहीं बाय किया, तो लगातार जो है बायर इसमें प्रेजेंट हैं। हालांकि सेलिंग भी कर देते हैं, लेकिन ये आपको समझना चाहिए कि ये जो स्टॉक है ये मोस्ट एक्टिव स्टॉक में आ चुका है, तो ज़रूर मेरे हिसाब से इसमें बाइंग हो सकती है। एक बार ज़रूर आपको यहाँ पे बायर्स आते हुए देखने मिलेंगे और पहला टारगेट जो होगा वो ग्यारह रुपये बीस पैसे होगा। और जो लोग इस स्टॉक को लगातार होल्ड कर रहे हैं और वो सेल करना चाहते हैं तो उनके लिए ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है ग्यारह पॉइंट बीस। और अपने एनालिसिस के बाद ही अगर आपको लगे कि हाँ सच में इसको सेल करना चाहते हैं तभी सेल करिएगा, मेरे कहने से आपको सेल नहीं करना है। यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि आगे चल के स्टॉक पचास रुपये तक चला जाए, सौ रुपये तक चला जाए। यहाँ पे कोई भी कोई भी ये प्रेडिक्ट नहीं कर सकता कि ये स्टॉक कब सौ रुपये चला जाएगा या जाएगा भी या नहीं जाएगा, ये कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। तो जो भी डिसीजन लीजिएगा अपने दिमाग से लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए।